हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो आप में से कई दोस्त लगातार यह पूछते रहते हैं कि सर पुलिस भर्ती कब आएगी। देखिए, हम सभी लोगों को पता है कि बहुत टाइम से, यानी कि 2015 से लगातार बातें चल रही थी कि पुलिस भर्ती आएगी आएगी, आ नहीं रही थी। बड़ी मुश्किल से पुलिस भर्ती का अधियाचन पुलिस विभाग के द्वारा अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजा गया था, लेकिन अभी भी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है और कारण बताया जा रहा है आयु सीमा विवाद को लेकर। अभी दोस्तों पुलिस भर्ती के बारे में जो भी अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि भर्ती कब तक आएगी, उन्हें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ सकता है दोस्तों, लेकिन चुनाव से पहले उम्मीद ये रहेगी कि आप लोगों की पुलिस भर्ती आ जाए। अभी आयु सीमा संबंधी विवाद चल रहा है। हालांकि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को नोटिफिकेशन मिल गया है, लेकिन अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अपनी तरफ से आयु सीमा बढ़ाने के लिए गृह मंत्रालय को उसके द्वारा पत्र लिखा गया उत्तराखंड में, और उसी के बाद में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा फिर फाइनली निर्णय लिया जाएगा। चलिए दोस्तों पढ़ लेते हैं पहले क्या लिखा गया है कि पुलिस भर्ती आयु सीमा विवाद के चलते एक बार फिर अटकी भर्ती। सात साल बाद शुरू हुई पुलिस सिपाही भर्ती प्रक्रिया एक बार फिर अटक गई है। बेरोजगारों द्वारा आयु सीमा बढ़ाने की मांग देखते हुए आयोग ने आवेदन प्रक्रिया शुरू करने से पहले शासन से इस पर दिशा निर्देश मांगा है। हालांकि आयोग के पास इसका अधियाचन दोस्तों पहुंच चुका है और अभी जो इसमें निर्धारित आयु सीमा है वह जनरल के लिए 22 वर्ष अधिकतम आयु सीमा है। एक वर्ष की छूट आपको नॉर्मली कोरोना के चलते मिल रही है, तो 23 वर्ष आपकी अंतिम आयु सीमा है। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने उत्तराखंड सरकार से आयु सीमा संबंधी छूट के लिए प्रस्ताव रखा है। अगर सपोज that सरकार के द्वारा यह छूट का प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है तो उसके बाद आपकी पुलिस भर्ती आ जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं आगे कि पुलिस विभाग ने गत 28 सितंबर को 1541 पदों पर भर्ती का प्रस्ताव अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेज दिया था। इस बीच बेरोजगार लगातार आयु सीमा 22 की जगह 28 करने की मांग करते आ रहे हैं। बेरोजगारों का तर्क है कि पुलिस भर्ती सात साल बाद हो रही है, इस कारण युवाओं को आयु सीमा में छूट दी जाए। इस संबंध में देवभूमि बेरोजगार मंच ने कोर्ट में भी वाद दायर किया था, लेकिन कोर्ट के द्वारा उनकी याचिका को खारिज कर दिया गया है। लेकिन अब विवादों की आशंका को देखते हुए आयोग ने पहले ही इस पर सरकार से स्थिति स्पष्ट करने को कहा है। इससे भर्ती प्रक्रिया में विलंब होना तय है। यानी कि दोस्तों सरकार को लेटर लिख दिया अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने, जैसे ही सरकार का जवाब आ जाएगा पुलिस भर्ती के फॉर्म दोबारा से ओपन हो जाएंगे और उम्मीद ये रहेगी कि आपकी आयु सीमा भी बढ़ जाए। अभी जो अधिकतम आयु सीमा बाईस है, उम्मीद ये रहने वाली है कि पच्चीस या अट्ठाईस तक आपकी आयु सीमा बढ़ जाएगी। चुनाव से पहले दोस्तों और भी आपके कई सारे फॉर्म आने हैं, जिसमें कि मानचित्रकार, जेई सिविल और फायरमैन के करीबन करीब पाँच सौ रिक्त पदों पर भर्ती आने वाली है, ये आयोग के द्वारा कहा गया है। इसी के साथ साथ में कुछ पद आपके कनिष्ठ सहायक लेवल के भी हैं अलग अलग विभागों में, तो उसकी भर्तियां भी आपके चुनाव से पहले आ जाएगी, यह अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा कहा गया है और उसका शुल्क भी आपके लिए माफ रहेगा। तो बड़ौनी जी का बयान है दोस्तों इसमें देखिए कि बेरोजगार आयु सीमा में छूट देने की मांग कर रहे हैं। इस संबंध में बेरोजगारों द्वारा कोर्ट में आवाज़ दायर करने की भी जानकारी मिली थी। इस कारण भर्ती प्रक्रिया को विवादों से बचाने के लिए हमने गृह विभाग से आयु सीमा में अंतिम राय मांगी है। अभी निर्धारित आयु सीमा बाईस साल है। इसमें सभी भर्तियों पर लागू एक साल की अतिरिक्त छूट प्रदान की गई है। शासन का जवाब आने के बाद ही आवेदन प्रक्रिया शुरू की जाएगी। अभी दोस्तों फिलहाल कब तक आएगी फाइनली ये नहीं कह सकते हैं, लेकिन आ जरूर जाएगी क्योंकि अधियाचन जो है वह अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास में पहुंच चुका है। अगर अधियाचन आपका कंडक्टिंग बॉडी के पास में पहुंच जाता है तो मैक्सिममली प्रोबेबिलिटी ये रहती है कि वो वैकेंसी आ जाती है। अगर बड़ौनी जी चाहें या अधीनस्थ सेवा चयन आयोग चाहें तो इसी नोटिफिकेशन के तहत भर्ती जारी कर सकता है। लेकिन वो एक बार सात साल बाद पुलिस की भर्ती आ रही है तो जो भी युवा हमारे ओवरेज हो गए हैं उनके लिए विचार करते हुए उनके द्वारा उत्तराखंड सरकार को पत्र लिखा गया है। जैसे ही उत्तराखंड सरकार के द्वारा उनके पत्र का जवाब दे दिया जाएगा वैसे दोस्तों आपके पुलिस भर्ती के फॉर्म ओपन हो जाएंगे। यानी कि अभी आप लगभग लगभग एक माह और मान सकते हैं दोस्तों, एक माह के अंदर अंदर पुलिस भर्ती आने की संभावनाएं रहेंगी। बाकी अभी कैबिनेट बैठक होने वाली है, शायद आज ही है, ठीक है। और अगर इसमें ये निर्णय हो जाता है या फिर इसके आगे अगले कुछ दिनों में हो जाता है तो इस महीने लास्ट तक या अगले महीने तक आपको पुलिस की भर्ती देखने को मिल जाएगी। और 1541 पदों पर दोस्तों आपकी ये भर्ती होनी तय की गई है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। जो भी पुलिस भर्ती वाले कैंडिडेट थे, I hope दोस्तों आप लोग तैयारी करते रहिए दोस्तों, भर्ती जरूर आएगी। 1541 पद अगर स्वीकृत हुए हैं तो उन पदों पर भर्ती भी जरूर आएगी। आप लोग अपना फिजिकली और एजुकेशनली तैयारी करते रहिए, सफलता आप लोगों को जरूर मिलेगी। थोड़ा सा डिले हो रहा है लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, डिले के बाद भर्ती आएगी ज़रूर। आप लोग लगातार तैयारी करते रहिएगा। धन्यवाद।